में ने माल डाला पांडिया को, असलम पठान को और वो चोर मंत्री को क्योंकि इन ही लोगों ने मेरे पती को तडपा तडपा कर पानी में डूबा डूबा कर माल डाला था मैंने समाज की गंदगी साफ की है, समाज का भला किया है पता है ये लोग मेरे लिए क्या थे? कप्रिस्तान में पेड़ के नीचे बैठी चुड़ेल के उल्टे हाथ के छोटे उंगली के नाखुन में भसी मैल ये परुसरा हम ये देख आपकी पगार का पैसा मिलने के बाद आप आलतुफालतु खर्चा करके पैसा करते हैं बरबाद ये पैसा मेरा है ना कि आपके बाप का इससे मैं कुर्ता सिलवाओं या कच्छा आपके नाप का जो भी सिलवाओं मेरी मर्जी बाकी का जो काम है देख लेगा दर्जी जी नहीं ये पैसा है सरकार का हमारे सभी गवर्मेंट इंप्लोईज के अधिकार का मेरे पैसों पर सिर्फ मेरा हक है आप जिन पर कर रहे हैं रुबाब गवर्मेंट को उनसे नफरत है बेहिसाब होने दो लेकिन मुझे नहीं दिखता उनमें कोई दोश उनमें सिर्फ है जबरदस्ट जोश उन्हें चाहिए म्यूजिक ये हैं अच्छे नागरिक इनमें से एक है हलका यागरिक और एक है विनेशकार्थिक ठीक है ठीक है मान लिया लेकिन जिन जिन का आप दे रहे हैं साथ समाज में उनकी नहीं है एक पैसे की उकात आपको सिर्फ और सिर्फ देना चाहिए उनका साथ जिनके सर पर हो सरकार का हाथ जिन जिनके हक में नहीं है सरकार का मत उनसे आपको होनी चाहिए नफरत मेरा पैसा मेरा हक अब आगे बख देश का हर समझदार नागरिक समझता है कि किसे मिलनी चाहिए मदद ना कि आपके माफे आपका मतलब है कि हमें सरकार का होना चाहिए घुलाम मुम्के नहीं ये है सरकार का काम वो मेरे लिए है आप के लिए है और देश के बागी जनता के लिए है आपने और मेने सरकार बनाई है ना क्यों सही का ना अपने सरकार के लिए है आपने सरकार के लिए है आया आशीरवाद दीजे जीति रहो खुश रहो सुख रहो आबाद रहो खुछ रहो बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस दिया थांक यू तुम्हारा बेटा आ रहा है तो मैं लेने ही वो आज नहीं आ रहा है तो फिर हम साथ ही चलते हैं बड़ा हो गया है ना अपनी गर्फरेंट से मिलने जा रहा है बड़ा है बड़ा है बड़ा है बड़ा है बड़ा है अईया अईया बड़ा है अईया अईया बड़ा है कमाल की एक्टिंग थी सुपर ऐसे ही चलता रहा तो अपने प्लेज हम ही देखेंगे थेयर्टर का किराया भी नहीं निकलेगा परफॉर्मिंस का क्या फाइदा ऐसे हिम्बत नहीं हारते लोग आएंगे पीपल कमिंग अईया आज का जमाना तो पूरी तरह से पुब्लिसिटी का है विदाउट एड एवरी थिंग बैड देखो फिल्म वाले भी पेपर में एड डालते है न तो हमें भी अपने नाटक कायड डालना चाहिए वी आलसो पूट नहीं नहीं पैसों के लिए वरी नॉट रंगा प्रेस में है क्रेडिट दिलवा देगा इंकम होता ही पैसे दे देगा रिटर्न रंगा से मेरी बात हो गई है एड दे दो सब का काम बढ़िया रहा है बहुत भाद दन्यवाद आगा रंगा दादा लक्षमी ने तुम्हें टीवी पर देखा हां या मैं गया था लेकिन बिल्कुल मोझा नहीं आया क्यों क्योंकि इधर तुम राजा के माफिक आटिंग को दादा और दादा हमको यह लेके गया था हां हां हरे आओ बैठो नहीं मैं इसे ठीक हूं उपर देखने से मेरी गर्दन अकड़ जाएगी बैठो कल के प्ले में अच्छा करोगे ना हाज जैसे आपने सिखायो ऐसा करूंगा मेरे सिखाये पर मज जाओ अपना खुद का एक स्टाइल बनाओ बर हाँ मोही नहीं कहां है शादी की डेट फिक्स हो गई नहीं आया बात नहीं बनी क्यों उन्होंने शर्त रख दी थी के शादी के बाद मैं स्टेज पर आक्टिंग नहीं कर सकती इसलिए मैंने शादी से मना कर दिया शर्थ लड़के ने रखी है या उसके माबाप ने? उसके माबाप ने. वो एक बार लड़के से भी बात करना, फिर फैसला लेना. ठीक है या. ठीक है. हम कल मिलते हैं. ठीक है, बिल्कुल ठीक है. क्या क्या बिल्कुल ने. हुआ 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 है हुआ हुआ टुमक Tal यह थूप्रों कोई system यह कोई टाइम है कबड़े दोने का आज दिन में टाइम नहीं मिला भूम दामाज जी भी आय है नहीं पापा वो Turbo तबियत तो ठीक है ना? अहाँ पापा मेरा लाडला कहा है? पापा वो अंदर है तरून नाना जी आजा मेरा राजा लक्षमी जरा पानी देना आजा मेरा मुन्ना सबबाश तरून आज दपेहर को आय हो मतलब स्कूल नहीं गए क्यों? आज होस्पिटल गया था होस्पिटल? क्यों क्या हुआ आज सुवा फिर से अटक आया था मम्मी मुझे वहाँ लेकर गई थी मेरा ओप्रेशन करने वाले है हाँ तुमने कुछ खाया? हाँ गुड बॉय हाँ चल बेटा अब हस दे नहीं हसेगा यह देख चुवा आया कहां गया कहां गया हाँ पुनेता आई पापा आज फिर से मिर्गी का तौर अपड़ा जी पापा नहीं बेटा आखे खराब हो जाएंगी क्या कहा डॉक्टर ने? सीटी स्कैन करके बताए कि इसके ब्रेन में एक गाठ है जो ऑप्रेशन से ही निकलेगी तुम चिंता मत करो यह बिलकुल ठीक हो जाएगा हम दूसरे डॉक्टर के पास जाएंगे नहीं पापा यह सबसे बड़ी स्पेशलिस्ट है इन्होंने जल्द से जल्द आप्रेशन करवाने को कहा है हम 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 ठीक है दामाद से बात करता हूँ उन्होंने ऑफिस में लोन के लिए अप्लाई किया है ऑप्रेशन में टोटल चार से पांच लाग का करचा है पता नहीं इतनी बड़ी रकम कहां से लिकर आएंगे हौस ना रखो पैसों का बंदुबस्त हो जाएगा लक्ष्मी यह सब बाते मुझे क्यों नहीं बताई कैसे बताती जी इसने भी मुझे आज ही बताया आप ठेटर में थे इसलिए मैंने आपको डिस्टरब करना ठीक नहीं समझा तरुन की बात थी तो डिस्टरब कर सकती थी दरसल एक वज़ा और भी थी मैंने और पुनीता ने रिष्टेदारों से पैसे मंगे लेकिन सब ने मना कर दिया आप कपड़े बदल लीजे मैं आपके लिए खाना लगाती हूँ आपके लिए्टेदारी कि वज़ा थी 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 आपके लेकिन आपके लिए खाना लागाती हूँ झाल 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 पाल आपना को से रहां होुआ है कर दो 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 कि अजब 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 एड़ देखे भी पुबलिक नहीं आई बनी तबियत कैसी है ठीक है तुम्हारा रोल मोहन से करवाऊं ज़रूरत नहीं मैं कर लूँगा तैयारी हो गई हाँ हो गई ठीक है तुम्हारा था कि एड देने से हॉल फुल हो जाएगा कोई बात नहीं चलो यह क्या शादी पोस्पोन करने को बोल रही है मजग है क्या यही समझ लो पर मैं फिलहाल शादी नहीं कर सकती नहीं कर सकती मतलब कब तक नहीं करेगी दिन हफते महीने शाहिद सालों तक क्या यह ड़ी जैसी बाते कर रही है मई ने तो हनी मून का टिकट भी बुक कर लिए अभी तेरी मा की वज़े से मून को देखते देखते हनी चाटना पड़ेगा गिरेश इसकी वज़े मा नहीं है फिर को ने मैंने जो शादी के लिए प पाँच मिनिट पहले यह देखो शादी पोस्पोन कर रही है पूछो इसको इसने मुझसे तो कुछ नहीं कहा कल रात को ही डिसाइट किया लेकिन क्यूं क्यूंकि पापा को अपने एक्सपेरिमेंट के लिए वो पैसे चाहिए थे तो शादी का खर्चा कर्चा मैं ही उठा जलता हो बाद में आता हूँ गिरेश कि मेरी बात सुनकर जाओ कि कल्यानी तुम भी रुको अपनी मां से कहो रोना है तो बाद में रो लें पहले मेरी बात सुन लें कि कल रात मैंने एक फैसला लिया है मैं कोई नौकरी कर लूँगा बीच में मत बोलो कल्यानी मैंने तुम से पैसे मांगे क्या मैं उन्हें खर्च करता नहीं देखना था कि तुम अपने पापा पर कितना भरोसा करती हो लेकिन तुम जट से राजी हो गई अपनी शादी के लिए जो पैसे जमा किये थे उसे बिना कुछ सोचे समझे मेरे हवाले कर दिया साबित कर दिया कि तुम मेरी पेटी हो तुम चाहती तो एक नाकारा निकमा बुढ़्धा समझ कर मुझे टाल देती लेकिन तुमने मुझे सम्मान दिया और क्या चाहिए मेरी आत्मा त्रिप्त कर दी तुमने कोई और मुझे पर यकिन ना भी करे मुझे परवा नहीं पपा सब ठीक हो जाएगा आपके लिए पैसे तो क्या मैं अपनी जान तक देने को तैयार हूँ पपा आई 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 जो आढब गिक वे भाट उाए भाट जो आआऑ कहा हुआ तका हुआ एग कि अंग हुआ भाट पाट कि ब मैं भाट जए कि अ जए 159 अब आग एग दो आए जए ख आए इए huh आए अच है एए एए एग आ आए जएए इसे हाई ए ए आओ आए एए लए आप झाल दोस्तों आर जे रॉकी लेके आया है आपके लिए गुड न्यूज और एक बुरी खबर भी बुरी कबर यह है कि जाने माने स्टेज आक्टर अभिनव कुमार उर्फ अया का आज शान देहां दो गया चीफ मिनिस्टर ने शोग जताते हुए कहा कि उनके चले जाने से कला और रंग मंच की दुनिया को एक बखुत बड़ा नुकसान हुआ है और अब बढ़ते हैं अगली ख़बर की ओर इतनी तकलीफे सहकर भी अया ने इस थेटर को पचास सालों तक जिन्दा रखा अलाइव अब जब वो इस दुनिया में नहीं रहे तो इसे बंद कर दें, क्लोज मेरा दिल नहीं मानता, नू अगर रोज प्लेज ना भी कर सकें, एवरी डे तो हफते में एक बार तो कर सकते हैं, once a week अया भी यही चाहते, same to same ठेक बोला, अगर हम स्टेज से ज़्यादा दिन तक दूर रहे तो हमारा आत्माव का एक आंश मारसा जाएगा नोकड़ी करता है, तो मजबूरी है पर यह स्टेज ही हमारा जिन्दगी है मैं तो कहती हूँ, हमें हर रोज एक शो करना चाहिए हाँ, अया की याद को जिन्दा रखने का यही एक तरीका है इसलिए हमें शोस करने ही चाहिए ठीक है, शनिवार से शुरू करते हैं, स्टार्ट सही कहा, शुत्ती बुला, तो कल से रियसल शुरू कर देते हैं, ठीक है, ओके भीमा, तुझे पता भी है, तु क्या कह रहा है इतनी बड़ी बात, का और किसके सामने कह रहा है, दिमाग भ्रष्ट हो चुका है दिमाग भ्रष्ट हो चुका, तभी तीन लोगों के देव के सामने ये बात कहने का दुस्ताहस कर रहे हो दिमाग भरष्ट हो चुका है तुम्हारा क्रोथ की वज़े से कभी तीन लोगों के राजा तीन लोगों के देओं के सामने आइसा बात करने का दुस्तास कर रहा है आजाओ पांचाली मेरे जांग पर आकर बैड़ जाओ इसने पांच पांडवों से विवा रचाया है ध्रात दुस्तासन यहां आओ इन आहंकारी पांडवों का सर लज्जा से जुका दो और द्रोपदी की साड़ी खीचलो नहीं दुर्योदन इसा मत करो कृष्णा द्वार का धिर्श मेरी रक्षा करो इंद्रदेव की सौगंद माशक्ती की सौगंद इस सभा के सामने प्रतिग्या लेता हूँ इसका अर्नपुन्शक्दुर्योधन को जिस्रे आगनी सी मेरी पवित्र धर्म-पत्नी को मेरी पांच अली को अपमानित किया उसका चीर हरन करके जंगाओं पे बिठाने का नीच आदेश दिया या अगलानी से सिर जुकाएं मंत्रियों के सामने रन भूमे में अपने बल और शक्ति से उसके जंगाओं को चीर दूँगा पांच अली को हाथ लगाने वाले दुशासन के हाथों को शरीर से उखार फेकूंगा और उनके विक्षित शरीर से निकलने वाले रक्त को रस की भाती पी जाओंगा ये भविश्चिवानी आजटल है ये भीम का वचन नहीं है ये परमशक्ति का वचन है मुझे बल और साहस्वयम परमशक्ति देगी इन्हें अपने कर्मों की सजा मिले क्या कलाकार है गुड एक्टिंग रंगा कबाल कर दिया जी दादा भाईया रंगा की आक्टिंग देखी रंगा तुम्हे तो आज स्टेज को हिला दिया शेकिंग आपका आशिरबाद है दादा अया के सामने ऐसी आक्टिंग करते तो वो खुश हो जाते है ठीक है ओके आज के लिए इतना काफी है इनफ रहे ज़रा प्रपर द्रेस्ते रहतल करेंगे टुम्हारो इक है। कि एक है अज़े एक है। यह सरासर अन्याय है यह सरासर अनुचित है एक व्यक्ति समझने की जगह आप लोगों ने मुझे एक वस्तु समझ लिया जुए मैं हारने के बाद मुझे दाव पे लगाने का दिकार किस ने दिया आपको आपसे मैं केवल द्रौपत की पुत्रे कहलाओंगी हारने के पश्चात किस मुझे मुझे अपनी धर्म पत्नी कह पाएंगे इस बात का उत्तर है आपके पास यहां पर कोई है जो मेरी पीडा समझ सके सत्य क्या है यह जानके भी सबने यहां मनवरत क्यों ले लिया है क्या यहां न्याय की मित्ति हो चुकी है अज का बात जुए में पोत्नी तो क्या कोई शाकोर यहां दासी को बीडाव पे नहीं लगाने वाला हाए ब्राता श्री आप पुष्च्टाप को रहे है अपनी पोत्नी को हार दे के बात क्रिष्णा सर्वशक्ति मान क्रिष्णा मेरी रक्षा करो रक्षा करो क्रिष्णा मेरी रक्षा करो द्वार कदेश मेरी रक्षा करो रक्षा करो क्रिष्णा रक्षा करो मैं आज और अभी माशक्ती के प्रतज्या लेती हूँ दुष्यासन के बुजाओं का रक्ष और इस दुष्ट दुर्योधन की जांगों का रक्ष उन दोनों रक्तों को मिला के ही अपने केशों को धोने के बाद हाथों से तेल लगाऊंगी और उसी के बाद अपने केशों को बांधूंगी उससे पहले केश नहीं बांधूंगी व मुहीनी, मैं तो सप्ने में भी नहीं सोच शकता था कि तुम ऐसी भी एक्टिंग कर सकती हो तुमने तो कमाल कर दिया मुहीनी ऐसी एक्टिंग कर सके ये मुम्किन नहीं नहीं नौट पॉसिबल कहीं आया दुरुपत की पुत्री द्रिष्ट दुमने की प्यारी बेहिन तुम एक पासा के तुल्ले नहीं हो सकती ये पाप है, आधार्म है तुमने उसे दासी से भी कम मान दिया उसे जुय के दाव पर लगा दिया जाओ, शिक्र जाओ और जाकर मशालो को प्रज्जुलित कर दो दुरियोधुन ने जो महापाप किया है उसका लिए उसका खेत महल अया यही है, ये रुनली भीम, तुम्हे आभास भी है, तुम क्या कह रहे हो इतनी बड़ी बात कह डाली तुमने वो भी कहा और किसके समक्ष क्रोट ने तुमारी सोच को अंध्र कर दिया है आज ये सही हिंदी कैसे बूल रहा है, हाओ अपने भ्राता का विराश करने की बात कह रहे हो क्यूं समझ नहीं रहे हो तुम विवश है हम वचन से बंदे हुए है हम सयम रखना सीखो, समय का पहिया आवश्य घुमेगा और इस पहिये का घुमाएगा मेरा धल शबार्ड रण भूमी पर अपने पूरे बल और शक्ति से उसके जंगाओं को चीर दूँगा मेरी पत्नी को हाथ लगाने वाले तुम्स यह बात अटल है, पूरा संसार देखेगा यह भीम का वचन नहीं है, परमशक्ति का वचन है मुझे बल और साहन स्वयम परमशक्ति देगी इस कंड का वद युद भूमी में मेरे हाथों से होगा मैं कृष्ण के चरलों की सोगंद खाता हूँ अपनी धर्म पत्नी की सोगंद, अपने धलुष्ची की सोगंद खाकर कहता हूँ दुर्योधन तयार रहना, युद का बिगुल बजाओंगा और वहां मेरे युद कोशली से तुम्हारा सर्वनाज कर दूँगा क्या अक्टर है यार आयला बहुत सॉलिड अक्टिंग कर दिया मैं याज चलो बाबा, नमस्कर करो क्या युद कर दुम कर दो बेटा पुनीता, जरा यहां आओ, कम हियर. आया हमें छोड़ के नहीं गए, नौट कौन, यहीं है. कल वो रंगा के अंदर थे, इंसाइड, फिर वो मुझे मोहीनी में दिखे, और आज, वो मुझे श्रवन में दिखे, वो कई और नहीं, नोबड़ी, हमारे अया थे. तो क्या उनकी आत्मा यही है? पचास साल थेटर से जुड़े रहें, 50 येर्स, ऐसे ही छोड़ देंगे इसे. सिर्फ उनका शरीर गया है, उनकी आत्मा यही है, हर बार नए किरदार में आते है, कमिंग, दो दिनों से मैं खुद देख रहा हूँ, लुकिंग, एक काम करो, अगला नाटक देखने आना, प्लीज कम, खुद सब समझ जाओगी. कौन है? भाईया, फिल्मों के कोई डिरेक्टर आए है, आप से मिलना चाहते हैं. ठीक है, ओके, मानता हूं रुको, वेट. नमस्ते, नमस्कार, मैं मनोज ट्यागी, बताएए, टेल मी, अपनी अगली फिल्म के लिए, हिरो की तलाश कर रहा हूं, आज मैंने आपका प्ले देखा, जिसने अल्चुन का किरदार निभाया है, बहुत ही टैलेंड़ है, अहला लगता है, लोटरी लग गई, वो मेरी कह प्लानी में फिट बैठता है, मैंने उससे बात की, तोसने का आप से करूँ, तुम बाहर रुको, वेट आउट से, अरे काका, क्या गुली मार रहे हो, सर, आपने हमारा प्ले पहली बार दिखा ना, फरस्ट टाइम, जी हाँ, एक एहसान करेंगे, फेवर, कहिए न, एक बार और ये प्ले देख लें, फिर फैसला करें, देन डिसाइड, उसकी क्या जरूरत है, जरूरत है, ठीक है, देख लेता हूँ, इस नाटक के निर्देशक हैं, अभिनव कुमार उर्फ अया, दुशासन बने हैं, शंकर, भीम बने हैं, रंगा, अर्जुन के किर्दार में, शवन, पांचाली बनी हैं, मोहिनी, और मनी, दुर्योधन, यह सरासर अन्याए है, यह सरासर अनूचित है, एक व्यक्ति समझने की जगा, आप लोगों ने मुझे एक वस्तू समझ लिया, जुए में हानने की बाद मुझे दाव पे लगाने का अधिकार किस ने दिया आपको, आपसे मैं केवल द्रौपत की पुत्री कहलाऊंगी, जाओ, शिक्र जाओ, और जाकर मशालो को प्रज्वलित कोर दो, दुरियोधुन ने जो महापाप किया है, उसका लिया, उसका खेत महल, सब को आगरी के हवाले कोर दो, भीमा, तुझे पता भी है, तु इस वक्त क्या बोल रहा है, इतनी बड़ी बात केड़ाली, कहा, और किस के सामने, कल तो इसके हिंदी बिल्कुल ठीक थी, आज क्या हो गया, कभी तीन लोगों के राजा, तीन लोगों के देव के सामने, अपने भाता के विनाश की बात कर रहा है, परिस्तितियों के सामने विवश है हम तुम, अपने वचन से बंद है हम, समय का जो पाईया है, वो आवश्य गुमेगा, सत्य और न्याई की विजय होगी, ये कभी मत भूलो तुम, नाता श्री, मेरे हाथ में कान्डिव धनुश्य है, उससे उसका वत करूँगा, हे महराजा, द्रोपदी के प्रश्णों का उत्तर दीजिये, उससे न्याई नहीं दिला पाए, तो पश्चताव की अगनी में जलते रहेंगे, कभी शांती से जी नहीं पाएंगे, हमारे पूरवज भी तो एक से एक महान राजा थे, क्या उन्होंने कभी अपनी पत्नियों का ऐसा तिरस्कार किया, अब इत्यास के पन्नों में ऐसा पत्नी को दाव कर रहा है, आज इंद्रप्रस्ट का राजा, जुए में हारने के पश्चात हमारा चाकर बन चुका है, यकीन हो गया कि अक्टिंग अईया ही कर रहे थे, मेरी फिल्म के रिलीज से पहले ही पापा चल बसे, फिर किसी भगवान के सामने मैंने कभी हाथ नहीं जोड़े, सिवाय अपने अपिता की तस्वीर के, उन्हें हमेशा अपने पास महसूस करता हूँ मैं, हर कदम पर मेरी हेल्प करते हैं, जब वो मेरे साथ हो सकते हैं, तो अईया आपके साथ क्यों नहीं हो सकते, अपनी फिल्म के लिए कोई और अक्टर नहीं चाहिए, कल साइनिंग अमाउंट लाओंगा, ये रोल शरवन ही करेगा, मुझे पूरा यकिन है, कि आईया मेरे फिल्म में आक्टिंग करेंगे, अगर अईया मेरे फिल्म में काम करेंगे, तो जितनी हीरो की फीस है, मैं आप लोगों को उससे जादा ही दूँगा, अगर अईया की आत्मा नहीं आती है, तो साइनिंग अमाउंट आप रख लेना, काल सबढ़ होंगा, चलता हम. नाना का अशिर्वाद लेलो बीटा संटो अपरी, सां रोद्गर, रोर्लिंग, पौरेण बाइ नो प्रीज़ ले झालयक। डामरा, रोल्व्रीयग, एक्षिन हाँ सर ओ अईया वहाँ पहुँच गए एक्षिन अरे ऑबा कितने देर एक्सप्रिशन होल्ड करके रखने का चल बाबा कट बूल कट बूल कट बूल तरुल क्यों अपरेशन में और देरी मत करो, टोल डीले मेरा एक फ्रेंट श्रवन को स्क्रिप्ट सुनाना चाहता है मैं चाहता हूँ कि पहले आप सुन ले आपके अप्रूवल के बाद ही कोई बात करेंगे सुन लेते हैं लिस्निंग नमस्ते, हाई, हलो, हलो, मैंने कहानी सुन ली, अच्छी है, गुड, ठीक है, तो मैं सर से डिसकस करके तुम्हें फोन करता हूँ, ठीक है तयागी, ओके, ओके, तैंक यू, सलिए सर, मैंने पहले भी समझाया था, पहले अइया की इजाज़त ले ले पर्मिशन, बाकी सब बाद में लेटर, मारन की फिल्म के लिए अइया ने हां कर दी है, अच्छी फिल्में आती रहीं, कीप कमिंग, तो अइया उनमें आक्टिंग करते रहेंगे, ये कहानी अंडर वर्ल्ड पर बेस्ट है, हमारा हीरो पहले नेग्टिव रहता है, बाद में पॉजिटिव हो जाता है, इसमें नहीं कर पाएंगे, ये एक फ्रीडम फाइटर की कहानी है, पूरी तरह कमर्शल नहीं है, सोशल है, ठीक है, ओके, इसमें करेंगे, आवर्ड मिलने पर आप तो कैसा लगा? आवर्ड मिलने पर तो बहुत अच्छा लगा, लेकिन असली आवर्ड तो मेरे फैन्स का प्यार, नहीं नहीं, पैसों की कोई बात नहीं है, नो इशू, पहले कहानी सुन लेते हैं, अच्छी होगी तो जरूर करेंगे, शोर्ली, आईला, ये काका तो मेरा बाप बनने को देख रहे हैं, इस तरह तुम इंसाफ की आवाज का गला नहीं घोट सकते हैं, अपनी अवकार में, अले, शवन आया है, शवन, तुमको इस्टार बनने हैं, बढ़ गई तुम, कहते हैं कि सिनिमा ने थेटर की कोक से जन्म लिया है, और आज के हमारे सूपरस्टार ने भी स्टेज से ही सिनिमा में इंट्री ली है, मिस्टर श्रवन कुमार, मैंने श्रवन की एक नहीं सारी फिल्में देखी हैं हाली में काला सच फिल्म के लिए भी इन्हे अवाड मिला था क्योंकि इनकी अदाकारी में एक तासगी है, एक नैचरल पन है जो इन्हें सबसे अलग करता है मेरी शुब कामनाएं इनके साथ हैं, इन्हें और काम्याबी मिले मैं दिल से यही मनो कामना करता हूँ थैंक्यू, थैंक्यू मेरे को पॉलिटिक्स में नहीं आने का है ओके सर, प्रोडिशर को बोलना फोन करने को, मैं बात कर लूँगा उनसे थैंक्स, चलता हूँ कहा थैंक्यू कहा कहा को आया श्रवन यह कौन था, हूँ ही मेरे अगली फिल्म का डायरेक्टर है अगली फिल्म कौन सी? विच फिल्म? एक नई फिल्म साइन करने वाला हूँ एक दम जाखा स्टोरी है, मैंने सुन ली तुमने सुनी है, मैंने नहीं, not me. तो क्या फरक पड़ता है? वेस्ट ओफ एनरजी, अब से सफ़ाइस ले माई लूँगा. आया, किसी भी आरी-गरी फिल्म में काम नहीं करेंगे, no. ये क्या आया करें कोड़ बजोते रहे तू? इधर दिन रात काम माई कर रहा हूँ, मेरे फैन मेरे को देखने हैं सिने माहल में आते हैं, हर बात के लिए आया को क्रेड़िट क्यू दे लेगा? प्रोडूसर से तुम लाग हो लेते हैं, और मेरे को देते हैं ठुलू? काका, आया की इज़त मैं भी करता हैं, आप इके थेडर से निकलाओं, और अब मैं खुद का डिसीजन लेगा, आपकी ज़रूरत नहीं है, मैं मेरा देख लेगा विनाश टाले विपरीत बुद्धी सब्सवताई पीछे, पीचे डीपीचे जेल कर देख मैंमा इन्ठीक से त一点 ही सtest मार्निग हमार्निग भाउ नौस्ट बुयन अले पाँ अले जिए उने कैनी मैं है सीन बताँ सर सीन ऐसा है कि आप पार्क के अंदर बैठे हैं रीटेक देखें और आपकी स्कूल की गर्ल्फरेंड है वो आपको अचानक दिखाई देती है आप उसे देखकर शौक हो जाते हैं वो भी हो जाती है रीटेक देखें तो वो मुड़ के तुम चालो रखो तो वो आपको देखती है आप उसको देखते हैं शौक, सप्राइज, हैपिनेस, प्यार का ज़जबा सब एमोशिन के साथ उसे देखते रहते हैं रीटेक देदे कर हाँ गर्मी बहुत बढ़ गई ना ए जूस लेगे आ रहे जा चलो ओके सर में बिलकुल रेडी पोजिशन बताओ सर उस बेंच पे ओके असर वो हिरेन की दर वहां उस पेड के नीचे सर ओके सर हाँ वह हिरोइन टेक देगी आप यहां बेंच पे ओ आइसा है क्या ठीके ठीके सर शुरू में आप राइड साइड की ओर देखेंगे जैसे ही आप टर्न करेंगे हिरोइन आपको दिखाए देगी और नजर पड़ते ही रियाक्शन देना है सर वो पोजिशन बता रहा है मेरे को लगा हाई कर रहे है टेक करें सर क्लाप दो क्यामरा आउट एक्शन क्या लगने लिए जकास अरे आहा बजा गया किस ने इसे अवाड दे दिया कट ओके थाना सर सर लगा जैसे आप उसे पहले से जानते उसको जानता है न में सर आप उसे जानते हैं लेकिन यह नहीं जानते कि वह यहां पर मिलेगी क्याजूली टैन करिये ना क्याजूली देखने का इग्जाक्ली आठीक है वह इसे फूल गिरने जरूरी है क्या बहुत डिश्टरबिंग होता नक्रे देखो इसके पिंटो फूल रहने दे ठीक है यह सब बाद में ग्राफिक में कर ले ना अब एक गधे मचली को तैरना सिखा रहा है क्लापिंग क्यामरा एक्शन क्या लगरे लिवाई मस्त है हे बगवान एक दम कड़ाख चल्ला क्या स्मेल आरे ली कौन साइटर लगाती तू बेडा कर्क क्या वुल्दी इतना वाव खाएगी क्या चल्ला माई घुसेर दूस कट ओके धाला नेक शट लगाओ एक बार देख तो लीजिये हाँ आता हूँ सेर जैसा आपने बोला था पहले शौक बाद में खुशी फिर प्यार क्या आपको यही तो मूड चाहिए था ना आपको मूड समझाया था इमोशन्स का ओवर्डोज देने को नहीं कहा सर सर मैं तो डारेक्टर का आर्टिस्ट है जो डारेक्टर बोलेगा वही मैं करेगा हाँ वो मैं जानता हूँ एक लुक से सारे मूड एक साथ दिखे मैंने भी तो वही सेज किया ना वहारे घटिया एक्टर अब मैं कैसे समझाओं सर आपको चल मार अब देख एक्शन क्या लग रहे है आओ आओ ओ हो क्या साड़ी है आयाय क्या मस्ता कड़क इसकी तो कट रेक्टिंग का रेप कर रहा है ओके ने सर सर मिक्स्ट एमोशन्स को समझी है मिक्सर में डालू क्या अभी तक आपको जो समझाया उसे भूल जाहिए रीटेक देखे भूल जाहिए मतलब याद कीजे जब आप स्कूल में थे तो लव तो हुआ ही होगा आपको रीटेक देखे हुआ था ना सोची वह लड़की दस साल बाद आपको दिखाई दे रही है हाँ दिखाई दे रही है तो उसको कैसा लुक देंगे आप सैर यह तो बोट सिम्पल है अब मेरे आक्टिंग देखो वातें तो आसकर बिनर की तरह कर रहा है क्लाबिंग स्कूल में था अभी सोचा नहीं था बड़ियों के इतनी सालेड बनेगी तू एक्टिंग देखो यह एक्टिंग देखो तेरी तब नहीं मिली तो अब भी तो मिल जा ना इसकी तो कट होगे न सार यह ज़्यादा ही मेलोड्रोमाटिक है यही तो आपको चाहिया था ना अभी जो आपने एक्सप्रेशन दिये उसको थोड़ा टोन डाउन करो ना रिटेक देखे टोन डाउन तो यह पहले बताना चाहिया था ना मेरेको अपराद हो गया सर मूड को फिल कीजे ना सर एक लुक से ही काम हो जाए इतना मूँ बनाने की जरूत नहीं रिटेक देखे एक्शन अभी इसको आइसा टोन डाउन देता हो ना यह भी बोलेगा कितना टोन डाउन किया है क्या कर रहा है हाँ अभी आसूंगा इच नहीं यह भागवान मुझे उठालो अभी आप बोलेगा आप बोलेगा बोलेगा अभी आप खड़ी क्यों गया आप शुट हो गया आप शुट हो गया ना साजीप फेस एक ब्लांक था लाइफलेस आप आप अभी अभी आप अभी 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 आपर अभी हट किया इसे सुम्राओ सर इतना दात मत दिखाऊ ना सर पहले तुमने बोला मेलो ट्रामा नहीं चाहिए फिर बोलते हो के ब्लैंक फिस नहीं चाहिए अभी दात दिखाय बगर कैसे आसेगा सर एक्स्प्रेशन वही दीजे बस दात मत दिखाये टूथपेस्ट का एड़ थोड़ी है यह ठीक है सर अब यह अम लोग एक फाइनल टेक लेते हैं ओके अक्शन क्या कैसी है अरे वाह किदर गई थी आरे क्या चल कॉफी पिते हैं चल बिस्किट भी खाएंगे कुकी कुकी आहा चा माईला यह क्यों हसर है कुछ लोचा तो नहीं कर रहा हूं न मैं यह भी हसर है मैं कुछ कॉमेडी कर रहा हूं क्या अरे यह भी हसर है यही फूल मारू क्या तेरे मुझ पे मैला सबके सब हसरे है सरची आप मुड़ना छोड़ दीजे एक प्यारा सा लुक दे दीजे ना एक ट्राई और करते हैं रेटेक देगे सर एक ब्रेक ले लुके थोड़ा चाई पिके आता हूं फिर करती जाए जाए क्या हो वह सर यार समझ में नहीं आ रहा पिछले अफ्टे तो इसकी बैटरी फुल चार्ज थी अचानक से डाउन कैसे हो गई सर आपकी चाय सर मेरे सर पे डाल यह चटो वैनिटी के अंदर एक बुड़्डा था किदर गया कॉन सर आप परशूराम सर की बात करें वो तो कबके चले गए कैया इसा तो नहीं क्या आईया भी मुझे छोड़के चले गए सही शोट दे दे मेरे भाई वरना मुझे शूट कर दे यह सर हाँ सर हाँ सर हाँ सर हाँ एवरीवन रड़ी टेकिंग लाइट्स क्यामरा नहीं चाहे चले एक्शन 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 हाँ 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 सर जबर्दस्ति काई को घूम रहे है नेचरल वे में घूमू और नहीं तो हाँ एक्शन कट हाँ ये तो डर की फिलिंग आ रहे है सर डर हो अलग रहाँ एक्शन कट सर टेंशन में दिख रहे है टेंशन में दिख रहे है पूर एक्शन सर लाइटी फूट गई सर क्या हुआ क्या हुआ सर बल्प फ्यूज होगे सर लाइड भी इसको झेलने पाई सर एक मिनिट क्या हुआ आज तब्यट ठीक नहीं है कल शुट कर ले क्या सर यह पहले बोलना चाहिए था ना चाहिए थैंक्स अगर आया वापस नहीं आया तो मेरा खेल खतम एक्ष्ण काका आपकी बात नहीं समझ पाया मुझे माफ कर दो आपसे कानिया पिटी सेड करेंगे हाँ तो हाँ ना तो ना प्लीज आया को वापस आने को बोलो हम् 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 अबिजा ओको काका अगकोर्षोरा झाल अगर यह चपडगंजु आक्टिंग नहीं कर पाया तो मेरा तो भट्टा बैठ जाएगा श्रवानजी श्रवानजी सर कुछ परेशानी मुझे बताई ना एनी हेल्थ इश्यूस नहीं सर फैमिली प्राब्लम है सर कोई प्राब्लम नहीं सर तो फिर इतने टेंस क्यों दिख रहे हैं आप नहीं एवरिटिंग इस फाइन आज अच्छे से कर लेंगे श्यूटिंग करना चाहते हैं आप आई यू शॉर्ट कुछ डरे से लग रहे हैं रीटेक देखें श्रवानजी मुझे अपना छोटा भाई समझे ना जो भी बात है खुल के बताईए प्लीज सर कुछ कंफिस करने का है वो मेरी एक्टिंग नहीं थी सर मेरे अंदर आया थे जो एक्टिंग कर रहे थे आया कौन आया सर आया मतलब अभी नो कुमार हमारे थेटर के डाइरेक्टर मेरे अंदर उनके आत्मत ही जो एक्टिंग कर रहे थी वत्यागी सर ने उनकी फिल्म के अंदर मेरे को hero carlo offer किया था परशुरमकाका ने मेरे को permission दिया था वो शरीर तो मेरा था, पर acting तो आईया कि थी सर कल मै ने परशुरमकाका का आपमान किया तब इससे आईया मेरे शरीर से निकल गए इसलिए मेरे को एक्टिंग नहीं जम रही है सर मेरे को भौत कम एक्सपिरियन्स है सर जाहे जितनी भी टेक ले लो आपको जैसा चाहिए वैसा नहीं कर पाऊंगा अब ये की रास्ता बच्छा है कौन सा रास्ता आया को वापस लाना पड़ेगा आया मेरा बाप है जो मेरे बोलने से आजाएगा आया तेरा ये हीरो ड्रग्स लेता है क्या मुझे पता नहीं है सर अब बोलो संदर यार त्यागी श्रवन अच्छी अक्टिंग कर रहता लेकिन अब कम्प्लीटली ब्लैंक हो गया क्या हो गया उसे जब उससे पूछा तो कहा कि आया की आत्मा आई थी अब वो चले गए इसलिए आक्टिंग नहीं कर पा रहा हूँ क्या बकवास के जा रहा है ये समझ में नहीं आ रहा है तो सब बता दियो उसने क्या मतलब मेरी फिल्म में शरवण ने जो आक्टिंग की थी वो उसकी नहीं थी तो किसके आक्टिंग थी सच बात तो यह है कि आया की आत्मा शरवण में आक्टिंग कर रहे थी मैंने आया के प्लेयर्स देखे हैं आया के बिना श्रवन कुछ भी नहीं है यकीन करना ना करना तुम्हारी मर्जी है पर मेरी फिल्म आया नहीं हिट करवाई चलो माल लिया कि तुम सही कह रहे हो लेकिन वो मेरी फिल्म बीच में छोड़ कर क्यों चले गए इसका जवाब तो मेरे पास नहीं है तुम बजा नहीं हो सकते है शायद उसने कुछ गल्ती की होगी जागी मेरा पेशन्स खाथम हो रहा है गुस्सा करने से कुछ भी हाथ नहीं लगेगा एक ही सलूशन है वो क्या? जो श्रवन ने कहा अया को फिर से बुलाना होगा अड़े बाबबा क्या है ये अड़े किसी इंग्लिश फिलिम का कानी लगता है तुमको बेकुप दिखता हूँ क्या मैं अड़े तुमारा बकवास को माल लेगा क्या? अड़े बाबबा कुछ भी शूट करके लाया नहीं सर अज तक तुमारा एक भी पिक्चर मेड़े को अच्छा नहीं लगा बड़ी साड़ा स्लो अन ग्लैमरस और बोरिंग है मैंने पैसा श्रवन की वज़े से लगाया है और तुम बोल रहे हो श्रवन को एक्टिंग नहीं आता अड़े जूट क्यों बोल रहे हो? सर मैं आपसे जूट क्यों कहूंगा उसकी बात को जूट समझ के मैंने त्यागी या ये फिल्मी कान ही मेड़े को मत सुनाओ अड़े दस टक्ये पर पैसा उठाया मैंने सिर्फ पच्चिस दिन का शूटिंग पूड़ा हो पाया है अड़े तुम्हारे भड़ोस से तो मैंने लाखों रुपए खर्श कर दिये अड़े कैसे ख्या करना वो सब तुम जानो अड़े छुट्टी चाहिए तो ब्रेक लेलो वड़ी उसको अच्छा से ट्रेन करो और फिल्म कम्प्लीट करो वड़ी हीरो तो वही रहेगा सर उसे ट्रेन करना कोई बच्चों का खेल नहीं है सर ये तुम जानो सर अड़े चड़िया जा दिमाग मत खड़ाप कर ब्रेकिंग न्यूज और अया के मित्र पशुराम ने आश्रिपोचर से बात की अया के लिए अक्टिंग उनका जीवन था उसके बिना वो कुछ नहीं थे नथिंग अक्टिंग से उनका अस्तित्व था और अक्टिंग करते हुए ही उनकी मौत हुई लेकिन आज भी इवन टुडे वो लगातार अक्टिंग कर रहे है उन्ही के कमाई से हमारे घर चलते हैं ये सच है फैक्ट वरिष्ट फिल्म निर्देशक भारत राजन ने मीडिया के सामने इस बारे में बात की अब मैं क्या कहूँ सच मानों तो इस खबर पर मुझे यकीन ही नहीं हो रहा लेकिन मेरा सोचना है आर्टिस्ट कभी नहीं मरता किसी ना किसी रूप में हमारे सामने आता ही है अब इनों कुमार और फैया आज नहीं सालों से मैं उनके प्लेस देखता आया हूँ उनके टैलेंट की कदर करता हूँ एक बार की बात है उन्हें अपने फिल्म में काम करने का ओफर दिया मना कर दिया मुझे उसका कारण भी बताया कहा कि जब तक मैं जिन्दा हूँ मैं सिर्फ और सिर्फ लाइव ओडियन्स के सामने ही परफॉर्म करना चाहूँगा चांस मिस कर दिया वो सब फिल्में जिनकी चर्चा आज हो रही है मैंने नहीं देखी लेकिन अब ज़रूर देखूँगा यही है नमस्ते सर बेठिये सिट सर मैं थाई प्रड़क्शन साया हो रवी मेरी नई प्रड़क्शन के लिए मैं चाहता था आप आया की डेट्स मुझे देदे बहुत बढ़िया काहनी है सर फीमेल ओरियन्टेड लड़की भी फाइनल कर ली है सर एक्टिंग भी ठीक ठाक करती है बागी आया समाल लेंगे मैं जानता हूँ सर आया ने फीमेल करेक्टर्स भी किये हैं अपने ड्रामाज में और इस करेक्टर में तो आया जान ही डालतेगे रवी जी कहाने सुने बिना विदाउट लिसनिंग जब कहोता बागे सुना दूँगा आया का अप्रूवल मिलते ही शूटिंग भी शुरू कर दूगा अगर आया ने इस फिल्म में आक्टिंग कर दी तो फिल्म तो सुपर हिटिए सर मैं कमला प्रोडक्शन से आया हूँ रमेश अया जी को साइन करना चाहता हूँ बाप बेटे की कहानी है बाप भी अया है और बेटा भी अया है डबल रोल है सर एक स्पेशल रोल है पांच साल के बच्चे का आपको बस सीधा चल कर जाना है और मार्ट पर रुख जाना है सर ये कहानी ना मा और बच्चे की है जिसमें बच्चा उसका नहीं होता पर वो उसे पालती है अच्छी कहानी है नाइस स्टोरी मोहिनी तुम्हारी एंट्री का टाइम हो गया देखिये परसों अईया नहीं आपाएंगे यहां अल्रेडी उनका एक शो है ठीक है ओके सुनो तयार हो रेड़ी आज़र मैं बिबार नहीं पड़ सकता मेरी बाद ध्यां से सुनो तुम मैं टाइम टू टाइम वेक्सिनेशन लेता हूँ इसलिए हर बिबारी से बढ़ जाता हूँ मैं चाहता था ऐसे मुल्क का बनेंगा मैं राजा लाखों में एक स्टूडिये सर आपका क्या खाल है माव कीजिये मजा नहीं आया नो फंड़ मुटा भाई छेला पचास वर्षों से फिल्म बना रहे है फैमिली गौर माराज ने एडवाइज दी कि तुम्हारी साढे साथी चल रही है इटले फिल्म बनाना मत इसलिए वेट किया अब इतने गेप के बाद फिल्म बना रहा हूं तो मुझे या चाहिए ही चाहिए मुश्किल है डिफिकल्ट एकदम साकाहरी फेमिली फिल्म बना रहा हूं एक नंबर स्टोरी यह बंगाली बबू सुनाएगा दादा यह हमार कोलकाता का कहानी है अच्छी कहानी है ठीक है ओके दौन्नो बाद हीरो कोन है हूं आखिर में एक्टिंग तो आया को करनी है हीरो मैं बज जाता हूं मुटा भाई आया यानी हमारे अभी मोजी माफ किजे सौरी अगले दो महिनों तक कोई डेट महीं है दिन भर शूटिंग करने के बाद नाइट शिफ्ट कैसे करेंगे बताइए टेल मी एक कम हो सकता है वन थिंग मैं बीस और एक्कीस का कुछ करता हूं सम थिंग उस पोस्टर पे जो लिखाया वो गलत है अया ने उस भाइया उसने क्या आपको यही कहानी सुनाई थी यहाँ जेठालाल की शुटिंग चल रही है जी कि ंंतर फैक्तरी है क्रेंगा कर न झाल यह दोरन्म ौर्ड्र फूर्म पार दो पसी कि सा जर से आंग जडो! बहुए कि और और ठुटन को बग में ऄ요 अजक अए अजए अजए नजयों अजए यजयों अजए बगा कि और एमत ने उाफ इसा हगो इसा हगो इसा हगो अजए वगा इसा हएना वह में उडश है ि crisp कर अप्र som जय को जete कि अंतक जप अप्र हुछ paar अधर कि अ ठका अार। एे घ्टार आईगे जढ़ाम 89 और लाद अठान श्याद कर दो नदिन है कि अजया हुआगाना यदारा आईगे अजया है ऐ्याद आईगे यदारा आईगों आईगे पार उन्मा आफ पार आपार एंग नदिया है बमर्त आफ इस व्याम उखिर मुट्डिन सक्थे शोची है स्था आफ्हें इस व्या गिस्यृ स्थे काय, बुल्ष्षtu झिर्टिया आयुश्षु झिर्टि इस कैटिस्ट झिर्टित्टित् काय। है.. आयुश्षे निम्दित्ने काय। हमाँ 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 हम ए पत्र एप आप चुशल देंगे मैं तो हरान रहें सर सुपब सर प्रखब शॉट सभी था भंगाली बभू हाँ दादा एक दम सॉलिट था पूरा हॉल में सीटी बोजेगा अगला गाना हम मौरिश्यस में शूट करेंगे हाँ हाँ खुप भाले अरे आप कब आए थोड़ी दिर पहले ही बैठे ना स्पाट दादा देखिएगा ये फिल्म तो रिलीज होते ही धूम मचा देगी पिछले सारे बॉक्स ओफिस रिकॉर्ड तोड के रख देगी क्या रे सार के लिए चाय कॉफी कुछ लाने नहीं चाहिए चल जा ये कैसी फिल्म बना रहा है वाट इस दिस क्या मतलब वाट इस दिस मेरा सीन है सेकेंड हीरोईन का रेफ हो रहा है नहीं तभी मैं उसे बचाता हूं वह गांडी हो जाती है और मेरे को गले लग जाती है कट्टू मौरिश यसमें गाना अगले अपते वो सेड्यू ले जो कहानी मुझे सुनाई थी उसमें ये सिन नहीं था नौट देर ओडियंस को होल तक लाने के लिए ये सब करना पड़ेगा नहीं तो फिल्म दंदा कैसे करेगी वो मैं नहीं जानता आप स्टोरी के साथ छेड़ चाड़ नहीं कर सकते ये मोटा भाई स्टोरी नरेसन में कोई फाइट या सौंग सीक्वेंस थोड़ी बताता है जो कहानी सुनाई थी वही फिल्म बनाईए ये सब नहीं चलेगा नो ये मोटा भाई कल को आया की पिक्चर फ्लोफ हो गई ये बोलके कि इसमें फाइट या सौंग सीक्वेंस नहीं है तो सब मेरे उपर उंगली उठाएंगे ने तुमको कोई उंगली करने नहीं आएगा ये आप खलत कर रहे है इंडस्ट्री में यही होता है स्टोरी होती कुछ है ने बनाते कुछ और है कौन देखेगा सिंपल ने सिद्धी स्टोरी कोई भी पिक्चर हो मसाला तो डालना ही पड़ता है इसी वज़ा से आया ने कभी फिल्मों में काम नहीं किया आज की ओडियंस काफी समझदार हो चुकी है मोटा भाई आपणे वेपारी लोग है नुक्सन में दंदा करेंगे क्या आया अभी तक क्लासिस के हीरो थे हम लोग उनको मासिस के हीरो बनाएंगे और जनता का सूपर स्टार बनाएंगे मारा पर भरोस और लखो मोटा भाई उनको खाली अपने देश का नहीं, आपके अया को पूरी दुनिया का स्टार बनाएंगे ज़रूरत नहीं, ऐसे मशूर नहीं करना अटली जीद केम, तमें धंदे की बात सोचो ने, मैं अच्छी पिक्चर बना रहा हूं, बस तुम उसमें उमली मत करो जो चीद समझ में नहीं आती है, उसमें अपने टांग नहीं अड़ाने का अया को इस फिलम के लिए मैं फोल पेमिंट कर चुका हूं, अया को एक्टिंग करनी पड़ेगी अवे ये मेटर मेरी है अने अया की है, तुम कोन होते हो नबस्ते सर, लोकेशन फिक्स होगी है, आपके तीन सीन है, इतने बजे की सिफ्ट है, सुबे साथ बजे की सर, एडरस है सेमेश कर देना भला छाप पॉन कर देना बार में पोन कर तीन हो, ओके बाई अलो बेभी काये बजे करो सब्रब खोने और वह बटर पैपर इधर से आएगा न, तो वो जो हाइ मैनिश थीक हूं, हाइ राज, मैं अभी आई आई खाने दादा, दादा दादा हाँ आफिस जाने के लिए आप उदर से नीचे उतरेगा और आखे आप अपना वाइफ को ढूंडेगा लेकिन वो तो किचन में चाय बोना रहा है तो आप उदर उसको आवाज लगाएगा मालती और आम कॉठ कोरेगा वाइप पूछेगा की होलो और दवड के आएगा अब इसके आगे का शॉठ हम माद में बोल्ची है मालती हम्म होके हाथ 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 टेक करो रेदी रोल कामरा 25 बाइवन टेक वान एक्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् ददा ओग्सा लागर है मिष्टी मिठा बोलुन मिठा ना थी? ददा थोड़ा शक्कर और डालो और शक्कर ओकेए ददा टेक रोल कामरा टेक टू एक्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् ए जुआूर। ददा, कॉटकॉट सीन की मा... मैर मतला, मा को नहीं बुलाने का ददा वाइफ को बुलाने का वाइफ को? जुआ, ददा और एक बर सीन समझातो जरह वह ददा आप अपना योईफ को बहुत प्यार करता है एक दिन आगे अपना वाइफ को पोखड के प्यार किया था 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 था। इसको ए हुग अपना अंधर ओपी फील रखो और बोलू माल्ती पास एटु की चाहिए इसके पहले लोजिंद था ने हा था तो यहसा बोलना चीए ने सारी था चल जा टेकर रोल्ल क्यामरा? एक्सान रोल्ल क्यामरा? रोलिंग टेक् थृरी आक्सान आवल नावल इस्टाइव धददा रोमंटिक राथ खतम कि अखतम मतलब तुने यह तो बोला रोमेंटी को ना है हाँ ददा लेकिन यह थोड़ा जास्ती हो गया ददा एक वन मोर कोरेगा ददा प्लीज यह तो बहुत ले रहा है टेक पे टेक ओके ददा वन मोर कोरेगा रोल क्यामरा एक पूर एक्स ओन माल ती ददा कोट ददा थोड़ा फीलिंग लाव ददा फीलिंग नहीं पोचा नहीं पोचा ददा मेरे को पी समझ मे आ रहा है फीलिंग नहीं आ रहा है शिवकुमार आया सर आया का कॉल टाम क्या है 9-6 का सर अरे तो गंड़ा मेरे को छे बज़े काई को बुलाया है अकल नहीं थी तरे हाँ ब्रेक कर लो ये शिरो लाओ सरी है ये इसोके ब्रेक ये मेडम को दोने नहीं मुझे नहीं नहीं चाहिए अरे खाके देखो प्योर माल है और किदर मिलेगा नहीं ये सा ये डालने बिल्कुल थोड़ा सा बस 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 काजू दे काजू दे मेरे को किसमिस किसमिस बोला तो भी काजू ही देता है हम चल एक बार फिर से समझा दे बताता है ददा आप वो सीड़ी से नीचे उत्रे का ये बंदू मेरे को क्यू सुना रहा है डायरे कईया को इच सुना ने हम भलू आया ददा आप वो सीड़ी से नीचे उत्रेगा और यहार से अपना वाइफ को बुलाएगा माल दी वो आपके पास पुंचेगा और आपसे बुलाने का वजा पुछेगा टेक को रहे देदा समझा दियाने चल जा भी ओके ददा रोल कामेरा एक्स ओन मा की अप्ती सुरी खौट खौट अचा हुआ हवा उपर से निकला गेस थाई गयाचे जाओ उपर से किछो प्रॉब्लम है क्या थोड़ा एस्टीडी हो गया है अब एस्टीडीडी कर दो कर दो अब ही ओके नँ डादा एक टेक और कोरेगा प्लीज हाँ ठीक है मुप्त है रोल कामरा, रोलेंग, एक्स ओन, मालती, कट, अवे सुझ है, सर, आप फ्रेम से बाहर आ गये, फ्रेम से बाहर आ गया, सर, पोजिशन मार्क किया है, पोजिशन पे ही तो खड़ा हूँ, अब ही सही है, आप ज्यादा जुग गये, ए, सही मार्क लगा ना, ओड़ी बाबा, कि दोर भी खड़ा हो जाता है, सोरी, गलत जगे खड़ा हो गया, सला, सेटिंग कोरता है, एके दादा, वन मोर टेक कोरेगा, दादा, और एक बार कोरेगा, ठीक है भाई, लेले, एक्स ओन, मार्क को देखा ? अबटा это को देखना नहीं? अच्छा ऐसा, मार्क इधर ही रहेगा, लेकिन उसे देखना नहीं है, पर खड़ा उधर ही होना है ठीक बोला दाता, भी जी फिलम में इसको नहीं लूँगा एक्स ओन माँ कॉट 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 फिर मार्क को देखा क्या दादा, आमी बोची दादा, पहले माँ को देखा, मेरे को देखा, फिर एके करके सौब को देखा दादा एसा क्या? आँ दादा दिखा मेरे को? आओना दादा, रिवाइंड करके पले को और मा अ तो साच्च बोले चे चल, फिर से ले कितना लेगा आम सारी ये कमेरा थोड़ा दूर करने? नहीं सर, क्लोज शॉट ही लेना पड़ेगा हमें मा vista super Wood남 हाभी हम आरके करेगा टेक नहीं किया प् केमेरा रोल नहीं किया केमेरा रोल कीया चली शुए और ठेरेको तो कैमेरा रोल करना चाहिए था सर ने रोल का आवड़रि नहीं दिया यह ङारा झाम आर क्रेगे तो कामेरा रोल केबा यह तुम रोल केमरा बभू, रोल केमरा माँ दादा थोड़ा गड़बोड हो गया दादा पता है जब सही किया तब इस गड़ेडा में रोल नहीं किया ठीक है वन मुर दादा सीन में वो लाइफ नहीं आरा दादा थोड़ा एनोर्जी टालूना एनोर्जी जुए छे हां दादा ठीक से ठीक कोरेंगा रोल केमरा रोल केमरा अरा चूप रेडी नहीं हूँ पहले पूस्तो करा सॉरी दादा रोल केमरा रोल केमरा रोलेंग रूलेन देख देख geen रहु ₹आग रहड़ा रोल केमरा रोलेंग रेड़ी दादा, दादा मार्क को देखने का है तो अभी देखलो, बात में नहीं देखने का है रोल क्यामरा, एक्सोन महाल्टी, अब तो यह ठीक से खोड़ा भी नहीं हो पर दादा, यह फिर से फ्रेम से बाहर निकल गए यह जलाराम बापा, पहले तो सेट पेसे गिर्दी कम करनी पड़ेगी हाँ दादा, इनी प्रोब्लम दादा तेरे से बात करनी है, जराबारा तो यह दादा, यह टली तो नहीं है, पता नहीं, बदबू तो नहीं आया हाँ दादा, बोलून, कल से सेट पे, तीन लोग ही होंगे, तू कैमेरामेन और मैं, कल देखना मेरा परफॉरमंस, समझा नहीं दादा, कल मिलना, समझा दूंगा, ओके दादा जैशी क्रश्ना मोटा भाई, आप कहीं बार जा रहे थी क्या, तो ठीक है, अईया, हाथ जोड़ी लोगू, बस ऐसे ही इधर से निकल रहा था, तो मैंने सोचा, जरा आप से मिल लो, बैठो सेट, कल आपके जाने के बाद ने, मैंने इस बारे में बहुत सोचा, आप करेक्ट बोल रहे थे, कला और वेपार को एकट समझ लिया ने, ये बहुत बड़ी भूलोगे, अईया का तो अलगी क्लास था ने, ये फाइटिंग गाना बजाना कभी किया ही नहीं, अईया तो सबसे अलग थे, मेरी फिलम में कुछ अलग लगा होगा, तभी तो अईया ने फिल्म साइन की, अईया तो अभिनाई के समराठ है, कोई मामूली रोल उने थोड़ी देंगे, मोटा भाई मैंने फिल्म में से सारे फाइट सीन हटा दिये हैं, सोंग सिक्वेंस भी, कल आपको थोड़ा बुरा भला बोल दिया, वो देल पे मतले ना, चाहिए तो मैं सोरी भी बोल देता हूं, चलो बोली देता हूं, रियली आयम सॉरी, शूटिंग की टेंशन थी, एटले गड़बड हो गई, परसनली मत लेना, देखो मैं पूरी रत सो नहीं पाया, आया की आज की डेट हमारे पास है ने, तो फिर वो आये क्यू नहीं, मेरी डेट किसी और को दे दी क्या, वो कहीं और तो नहीं चले गए, वो कहीं नहीं गए, डेट साफी की है, ओ अच्छा, सुना है वो कमिट्मेंट के बहुत पक्के हैं, हमेशा सेट पे समय सर आते हैं, सही कहा, हमेशा आते हैं, सिवाए एक बार के, हाँ, सुना है, श्रवन कुमार के शूटिंग पर, इस बार मुझे तो गलत नहीं समझ लिय नहीं जानता, यह सब मेरे ही भूले, पड़ इंसान उने, इंसान मत्र भूलने पात्र, पड़ जान बूच के नहीं किया, रियलाइज होते ही आपको सोरी बोलने भी आ गया, पहली भूल है, बाफ कर दोने मोटा भाई, अब इसमें इतना क्या सोचने का, अब मैं क्या कहू मुझसे भूल हो गई मुझे माफ कर दो, इन्हें जो कहानी सुनाई थी ना वही फिल्म बनाऊंगा, अब नाराजगी छोड़ो और थोड़ा कोपरेट करो, मोटा भाई आप भी, भगवान पर भरोसा नहीं है, इतना आया जी पे है, वही मेरे भगवान पर भरोसा नहीं है और वो आएंगे, मेरा दिल कहता है, संभाल लेना वहां से लिंगे सर पहला शौट, हाँ, ठीक बोला सर, फिल्टर लगाओ क्या? जरूत नौए बाबा सर, यह सब सेटिंग तो हो जाएगी, बस यह एक्टिंग कर ले आजए या नहीं आया तो वापस पोपट हो जाएगा सर, ट्रॉली अभी तक आई नहीं अज क्या करना है? चौलते हुए जौल के अंदर घुशने काता था यह जाता, जैसे में अक्षन बोलूँ गुश्य में तॉन कोनेका रड़ी दादा रोल्ल क्यामरा रोलिंग सर अक्षन कितनी एक्स्प्रेशन आते हैं सब के सब देडलता हूं दादा कोई भी सौट ओके नहीं हो रहा दादा सब कुछ फिनिस हो गया दादा, की हो लो? यह यह दो दिन से शूटिंग में नहीं आ रहा अड़ी बाबा, अब क्या करेगा दादा? क्या करे एटले हम कर भी क्या सकते हैं मैं ही ट्राइ करता हूं यह बटके जॉल की तरफ देखने का दादा ओके दादा हम तेक कोरेगा रोल केमरा सर, थोड़ा अगे बैठ जाए सर यह तो यह केमेरा मेंने परेसान कर दिया उड़ी बाबा की कॉर्चिस दादा बहुत ओके दादा आपको और जहल नहीं पाएगा कुछ भी कोर के ओया कभला प्लीज मेरा प्खोन ला हेलो जो मोटा भाई यह जो भी हो रहा है ना उससे आगे बहुत प्रोब्लेम होने वाली है फिर बाद में बोलना मत खुद को समझते क्या हो तुम देखी जिठालाल जी मैंने शर्ते साफ साफ बता दी थी क्लियर कहानी कुछ सुनाई और शूट कुछ और किया सम्थिंग एल्स आपने अपना वादा तोड़ा एक ही बात कितनी बार बोलेगा सोल्यूसेन है तो बता आपके पैसे लोटा देंगे रिटर्न वैसे का क्या करूँ उससे मेरी फिलम बन जाएगी क्या ताने खबरपंचे कितने खोके घुजगाए पिक्चर में अभी तक अभी तक आधी पिक्चरी शूट हुई है और आया नहीं आया तो मारी तो बैंड बन जाएगी ने देखो मुझे कुछ नहीं सुनना अगली शूटिंग दिवाली के ठीक बाद है आया को आना इस पड़ेगा और अगर नहीं आया ने तो देखना मैं तुम सब के साथ क्या करता हूँ गांडो थे ग्यो आत्माना चक्करमा कि एक मिनट भी बरबात किये बिना तु जा और थेटर में बैठ ओके सर नहीं तो जल्दी किसी को भेज देना ओके सर नहीं तु खुदी जा और अगर किसी ने अच्छी एक्टिंग की ना ओके सर और उससे आया का पता चलाना ओके सर फॉरन मुझे कॉल करना उसे पकड़के उससे सब उगलवा लूँगा सर, अईया का सीन कब शूट करेंगे? आज ही का शेडियूल है कैसी एक्टिंग की है? कैसे बता सकता हूँ, अभी तक आये ही नहीं परशुराम को भी फोन टे पूझा था, बस एक ही बात कहता है मुझे कुछ नहीं पता अरे बाप्रे, तो शूटिंग कैसे करोगे? क्या कर सकता हूँ, फिल्म कल खत्म करनी थी, एक ही सीन था कुछ इदर उदर से चीट कर लेंगे ऐसा क्या? ठीक है, रखता हूँ हलो सार है, हीरो दो गंटे से मेक अप करके कड़ा हूँ, हीरो इनरस के बाजू में खड़ी होके बोर रही है हाजी जी, कब आएंगे नहीं जांता, डून नो यह कॉन सा पाशर है पहले के एक्टर से पॉनेटिशन बन गे सामड़ो, इधर मेरी बैंड बज गई है अया एक हफ्ते से शूटिंग पे नहीं आए एसा ही रा तो शूटिंग अब तक पॉस्पोन करता रहूंगा मैं तो कोशिश करके ठक गया वो जान बुझकर नहीं आ रहा यह सिर्फ मेरी प्रोब्लम नहीं है इसकी भी है और इसकी भी है चे उड़ो खावा आवे छेके है या इनका पेचवर्क बचा है इनका तो सीनी शुरू नहीं हुआ कितने लोगों के काम बाकी पड़े है पर मेरी हालत सबसे खराब है इंटरवल पे आकर अटक गया हूं मैं अब आया की भीना आगे कैसे बढ़ू सुनो ऐसी बेकार की शिकायत कॉंसिल के सामने क्यों रख रहे हो अरे ये मेरा हक है मैं भी असोस्येशन का मिंबर हूँ एक स्टेज एक्टर मरता है उसकी आत्मा एक्टिंग करने लगती है और लोग उस आत्मा की मदद से फिल्में बनाने लगते हैं और वो फिल्में हिट होने लगती है अब वो आत्मा फिल्म को बीच में ही छोड़ कर चली जाती है एक जिंदा स्टार के साथ फिल्म बनाने में ही पसीने छूड़ जाते हैं और एक तुम हो जो आत्मा से काम करवाना चाहते हो आपको विश्वास नहीं है, आपने अया की डेट्स नहीं मागी थी क्या मेरा नसीब अच्छा था, जो मेरी कहानी रिजेक्ट कर दी मैं बच गया और तुम फस गए सिर्फ तुमारी कहानी दमदार है, उसके लिए कोई हीरो भी तो दमदार रखना चाहिए था ना किसी की बुरी नजर लग गई जे ठलाल, जब आया जिन्दा था तब एक नमबर का जिद्धी और अडियल था मेरे पिता की फिल्मों में काम करने से मना कर दिया था दुनिया में कोई भी किसी आत्मा से जबरदस्ती काम नहीं करवा सकता मुर्दू से बहस तक नहीं कर सकते हम प्रेडूसर हैं ना कि कोई योगी तांतरिक, हमारी लिमिटिशन को समझी है सुनो जे ठलाल, इस लाइन में तुम्हें इतने सलों का एक्सपिरियेंस है अपने दिमाग से कोई न कोई हल निकाल लो क्या सर, अया की टेलेंट पे भरोसा करके मैंने मार्केट से करोड़ों उठा लिये एजे हीरो मेरी पहली फिल्म थी, अपना सब कुछ दाव पर लगा दिया अब अगर गडबड हो गई ने, तो लेने के देने पड़ जाएंगे अगर राजा की ताकत छिन भी जाया, तो भी वो अपने आपको राजा ही समझता है अब ये देखो, इतना बड़ा शाहिंशाह काल कोठरी में पड़ा हुआ है, लेकिन अभी भी गुलामों को बुलाने की आदत नहीं गई इस काल कोठरी में कौन है ऐसा, जो मेरी आवास पे दोड़ा चलाएगा ये किसकी आहट थी, मेरी मोत की तो नहीं ये जलाद मुझे फांसी चड़ाने वाले है, एक राजा की ऐसी दुर्दशा भी हो सकती है मैंने सोचा नहीं था, क्या तुझे भी डर लग रहा है मा अब मुझे किसी बात का बहनी ही रहा, कोने को बचा ही क्या है मेरे पास की मैं डर हूँ भाईया, भूल हो गई मुझसे, हां न कहते, तो थियेटर के बहाने हमारे साथ तो रहते, हमने, पैसों का लालच किया नहीं, नहीं, ऐसा नहीं है धर्ती और स्वर्ग में कोई अंतर नहीं यहां तो सब के थोबड़ों पर बारा बचे गया है मैं तयार हूँ सर, मुझे बनों के खुंगती हूँ हां, बोल, जल्दी बोल सर, यहां तो सब लग क्या सॉलिड एक्टिंग कर रहे हैं सर फर्स क्लास एक्टिंग मैं तो बोलता हूँ सर, अगली फिल्म में इही में से किजी को एरो-ईरो ले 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 थे पिछले कुछ दिनों से स्वरगिय आया ने किसी शूटिंग में हिस्सा नहीं लिया है कई फिल्म परियूसस ने फिल्म परियूसस एसोसियेशन से शिकायत की है कि उन्होंने जितनी भी फिल्म में साइन की है वो सब रुकी हुई हैं इस बास से आया के टाय हार्ड फैंस को बहुत शौक लगा है और उनके सभी फैंस उनकी आत्मा के वापस आने का इंतजार कर रहे हैं नमस्ते सर त्यागी बोल रहा हूं जो मैंने सुना वो सच है आप यकीन से कैसे कह सकते हैं कि आया की आत्मा चली गई है पिछले दो-तीन महिनों से हमारे आया फिल्मों में काम नहीं कर रहे हैं नौट वरकिंग और मैं सिर्फ शूटिंग की बात नहीं कर रहा थियेटर के भी किसी प्ले में नहीं आयें नौट कम अब तो हम उम्मीद भी छोड़ने लगे हैं लीविंग डर लगता है ये सोच कर कि हमें हमेशा के लिए छोड़ गये हैं फॉर एवर आपके हिसाब से उनके जाने की वज़ा क्या हो सकती है आपसे रिक्वेस्ट है अफ वाहों पर बिल्कुल ध्यान ना दे अया के गायब होने के बाद उनके जाने वाले निराश हैं उनके डाय हार्ड फैंस क्या कहते हैं आईए देखते हैं देखो बाई मरने के बाद भी वो आक्टिंग करने आए कोई इच्छा अधूरी रह गई कोई खास रोल का इंतजार होगा अया की रूफ अगर रूट के चली गई है ना तो हम उसे मना के लाएंगे किसी भी हालत में तो क्या ये एक हत्या है कला की और कलाकार की अगर है तो ये किसने की और वज़ा क्या थी कौन छे अभी मैंना राओं बाद में आना सर मैं अर्जंट है सर अर्जंट है तो क्या एसे बार आ जाओं जाओ यहांसे एक बार टीवी आन करके देखिए सर नीउस में आपकी ही ख़बर आ रही है मेरी ख़बर अ अ एक ताज़ा खबर के अनुसार मैश नाम के एक आदमी ने जाने माने प्रोड्यूसर और डेबीटेंट अक्टर जेठालाल पे आरोप लगाया कि उन्होंने अया की आत्मा की हत्या की है आखरी बार आया को देखा गया था जेठालाल की फिलिम छोड़ना नहीं किस सेट्स पर और उसी दिन से आया कहां गायब हो गए ये किसी को नहीं पता एपस्दोर आर को अध्या शेतना वो अध्या को अध्या है जलूठा वे यह सब क्या बक्वास है? मैंने उसे कब मारा? वो तो पहले से ही मरा हुआ था हाँ मारा था पर आत्म तो जिंदा थी? अब वो लोग क्या कह रहे है के ने आया की आत्मा की हत्या कर दी है जाओ आपिसमें वेट कर बक्रा एलो जेटालाई जी अच्छा वा आपने फोन किया एक ख़बर दे नी थी आपको उच प्रोब्लेम वाली तो नहीं ने सार अब क्या हो गया? सेर बाहर मीडिया की लोग आए है और आपसे मिलना चाहते है सार मीडिया वाले? या सार वकिल जाए बाहर मीडिया के लोग आए है मेरे को क्या करना चाहिए? मीडिया ना? तो आप बिंदास बात करो ना? खुल के बात करो फिर मैं आके खुलता हूँ भले सार अगर आपने मीडिया से बात नहीं की ना है तो वो लोग आपको कातिल समझेंगे जुप सार आप निर्दोश है ना सार तो फिर डरने की क्या रूरत है? गदेडा कोट केस रिजट कर देगी सार अपना जमीर साफ हो तो जमाने से क्या डरना है आखों में आखे डाल के बात करना एक और फाईदा भी होने वाला है सार सार आपके फिल्म के लिए पता हिए क्या होगा फ्री पबलिशिटी सारसर पिछे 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 एक एक हाएव क्या प्लीज़ प्लीज़ किसी सवाल का कोई जवाब नहीं है सब जानते हैं ये जूट मूट का केस है कोट ये केस एकसेप्ट करेगा ही नहीं केस एकसेप्ट हो जाए तो मुझसे सवाल पूछना मैं जवाब दे दूँगा मेरबानी करके अभी मुझे डिस्टब मत करो स्टेज अक्टर आया पर ताजा जानकारी ये है कि प्रोडूसर जेठालाल पर आरोप लगा है कि उन्होंने अया की आत्मा का मर्डर किया है और इस बात को लेकर अया के फैंस में भारी रोश है कोट में अया का केस एकसेप्ट होना चाहिए क्योंकि जो भी हो रहा है कानून अन बिल्कुल गलत है अगर कोट ये केस एकसेप्ट नहीं किया तो हम उस कातिल को सजा देंगे अया क्या हत्यारे को फासी लग दीचे अगर नहीं मिली तो हम उसे मार देंगे अगर कोट ये केस एकसेप्टा करे तो हम उस कातिल को सबग सिखाएंगे आया के हत्यारे को फांसी पर चड़ाना चाहिए वरना हम उसे मार देंगे वुटने केस नहीं लिया तो पूरे शेहर में यह सब क्या चल रहा है सजासे बजबी गया तो उसके घर में खुचके पारेंगे इतना बड़ा कांट कर गे अराम से घुम रहा हम चूत नहीं रहा है सब्सक्राइब हो सूप करोचोता में मारे पबलिग ना जमाव्णा चेना पुलिस पन आईवी छे यह जानक सेड़ जी की पटके हो यह हुआ हुआ है हो बाराम, हुझा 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 है घुचनियाश, भी भी अरप्सचर्ण के भी electrws के तर् § को भिए हुझा है जारती है तो करेंगे लिर्स का रहे कि नगर कारें किほ तो करेंगे सा शाओ हो सबस्क्राई आगाई सेर, फालतु का ड्रामा कर रहे है, ऐसे में बाहर जाना ठीक नहीं होगा, सटकी भी पबलिक है कुछ भी कर सकती है, आपका अंदरी रहना सही होगा, नहीं तो घर के साथ-साथ आपको भी तोड़ देंगे, और ऐसा तोड़ेंगी के रिपेरिंग भी नहीं हो सकेगी, वीडि इसे मैं अपने तरीके से हैंडल करूँगा, हम लोग कोड रहेंगे, मान हनी का केस छोग देंगे, आपकी जान को खत्रा ऐसा बोल के, उनसे पुलिस प्रटेक्शन मांगींगे, एक बार केस कोड में आने दो, उसके बाद मैं सब समाल लूँगा, ये केस आप ही जीतेंगे काका, जेटालाल ने पुलिस को स्टेटमेंट डिये कि उसे आईया से डर है, पुलिस प्रटेक्शन भी मागी है, इतना ही नहीं काका, उसने हम पर उसे बदनाम करने की बात की है, और हम पर एक डिफेमेशन केस दरज किया है कानून के इतिहास में कोट में पहली बार किसी आत्मा की खिलाफ मान हानि का केस लड़ा जाएगा, थोड़ी देर में केस की सुनवाइस चुरू हो जाएगी सर, सर पसैंग सबार menu सर, सर आपने आया कि खिलाफ मान हानि का केस गार किया है, एसा क्यों गया सर? आपसे मैंने पहले भी काई, आप सब तो जानते ही हो, कोई मुर्दे को कैसे मार सकता है, आत्मा को कैसे मार सकता है कोई, वो लोगों को ठग रहे हैं, यहां एक से एक एक्टर पैदा हुए, उनमें कोई टेलेंड नहीं था क्या, उनकी आत्मा क्यों नहीं आई? आपकी बाद ठीक है, पर क्या यह सच है कि आपने कहाने कुछ और सुनाई और फिल्म कुछ और बनाई? देखो भाई, मैं एक बहुत रिस्पेक्टेड फेमिली से आता हूँ, मेरे पपा अपने जमाने के बहुत बड़े प्रोड्यूसर थे, और आज मैं मीडिया पर 20-10 के सकता हूँ, उन्होंने सिर्फ हिट नहीं, अवर्ड विनिंग पिक्चरे बनाई थी, हम पर उंगली मत उठाना, हम पर जूटा आरोप लगाया है, अगर मुझे कुछ हो गया, तो उसके लिए अईया जिम्मेदार होगा, और उसका परिवार भी, मेरे साथ जो हो रहा है ऐसा, और किसी के साथ ना हो, सिर्थ, साथ, साथ! सिर्थ, साथ! सिर्थ, स recharge! यह सर यह जो चस्मे वाला है वो कौन है? सर यह वही है जिसने आप पे केस किया इसको पेले कहीं देखा है? सर यह अपने ओफिस में अपनी स्टोरीज लेकर बहुत बार आया है लेकिन आपने इसको कभी ख़डा नहीं किया, हमेशा भगा डला केस नमबर 1264-2017 Ravi Chandran जी विटनिस हाजिर है? जेठालाल Your Honor हमने केस फाइल किया है, जिसमें मानानी का दावा किया है इन्होंने मेरे क्लाइंट पे जूटा इल्जाम लगाया है कि मेरे क्लाइंट ने एक आत्मा का कतल किया है इस इल्जाम का Your Honor कोई तर्खी नहीं है मीडिया भी इन बातों को खूब पहला रही है बिना कोई तैकिकात और पुखतस सबूत के Your Honor, मेरे क्लाइंट एक बहुती पड़े लिखे इनसान है शरीफ और समाज में इनका एक रूदबा है बहुत इज़त है इन्होंने काफी प्रडूसर्स को ठगा है उनसे काफी पैसे लिए हैं ये कहकर कि एक आत्मा एक्टिंग करती है Your Honor इसी जहासे में इन्होंने मेरे क्लाइंट को भी फसाया है पर मेरा क्लाइंट इनके जहासे में बिलकुल नहीं फसा इन्होंने मेरे क्लाइंट को ब्लैकमेल करने के कोशिश की इनसे एक बहुत बड़ी रकम मांगी और पैसे ना मिलने पर ये लोग मेरे क्लाइंट के बारे में गंदी-गंदी अफ़ाएं फैलाने लगे Your Honor, अदालत से मेरी गुजारिश है कि कानून ऐसे लोगों को सक्स सक्स सजा दे और मीडिया को ऐसा करने से रोके That's all Your Honor Sir, हर कोई मुझे मारना चाहता है यहां तक कि कल एक भीड ने मेरे घर पे हमला कर दिया पहले भी अफ़ाए फैली हैं, Sir लेकिन उन में से कुछ भी साबित नहीं हुआ मेरा बस टाइम खराब चल रहा है, Sir ये फिलम ही पनोती है मैंने गोर माराज की बात नहीं मानी ने उसी गलती का नतीजा भुगत रहा हूँ मेरी लाइफ में कभी ऐसी कोई प्रोब्लेम नहीं हुई सब लोग रिस्पेक्ट करते हैं पर अब मेरे घर के बार लोग नारे लगाते हैं, पत्थर मारते हैं मैं बीवी बच्चो वाला वेपारी हूँ, Sir कभी कुछ उंच नीच हो गया तो मैं कहां जाओंगा, Sir Your Honor, इनकी जान को कोई खत्रा नहीं एक एक्टर की आत्मा जो अब तक जीवित थी, वो मर चुकी है और इस ने उन्हें मारा है जनता का गुसा होना बिल्कुल जायज है तीन सालों से लोग उने देख रहे थे उनकी आक्टिंग का लुथ उठा रहे थे लेकिन इनके शूटिंग के दौरान ठीक 22 अक्टोबर के दिन आत्मा गायब हो गई और उसके जिम्मेदार ये है Sir, पहली बात तो वो अल्रेडी मर चुके है चार साल पहले उनका अंतिम संस्कार हो चुका है मरने के बाद किसी की आत्मा जग गई और शूटिंग करना चालू भी कर दिया Mr. J. Halal, बात करते समय थोड़ा संयम से काम ले गलती हो गई, जज साहिब मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं था अपने पपा से उनका नाम सुना था आज तक उनका कोई प्ले देखा नहीं मैंने बस वो एक जबर जस्त एक्टर थे इतना सुना था उनसे मैंने एक्टिंग करने को कहा इसका कोई प्रूफ नहीं है आत्मा जिंदा है ये बोलकर इन लोगों ने बहुत लोगों को ठगा है बहुत पहले उनके उपर केस हो जाना चाहिए था कब तक एक मरे हुए आदमी के नाम पर रोकड़ा कमाते रहेंगे ये लोग इनको लोगों को ठखके पैसा बनाने की आदत पड़ गई है आप देख लेना जट साहिब ये फिर से आया के लोट आने की बात करेंगे और आया गए कहां होंगे इतने नोट छाप रहे थे तो जाने के जरूरत क्या थी जट साइब आप भी जानते हो ये लोग जूट बोल रहे हैं ने अच्छा आपकी फिल्म में काम नहीं किया नहीं किया फिल्म का हीरो मैं था अच्छा काम नहीं किया तो उन्हें पेमेंट क्यों दी क्या उनसे पूछो उनके नाम का कोई चेक दिया मैंने मतलब पूरी पेमेंट कैश में दी है ना आज तक एक फूटी कोड़ ही नहीं दी और अगर दी है तो ये लोग प्रूफ लाकर दिखा दे जरूर इनोंने पैसे कैश में दिये होंगे लेकिन रसीद और वाउचस फार दिये होंगे योर अनर ये बिना किसी सबूत के मेरे क्लाइन पर इल्जाम लगा रहे हैं जो बिल्कुल बेबुनियाद है अपने फिल्म की पब्लिसिटी में आया का नाम क्यों लिखा था लाव इधर लाव इसे आप खुद देख लीजिए वहाँ चार-पाच एडवर्टाइज ओर है सब में लिखा है यह एक्टिंग कर रहा है अच्छी पब्लिसिटी का यह बेश तरीका है यह सब स्टंट है जद साहिब यही ट्रेंड है एक जूट चल गया ने तो सब उसे फॉलो करते है मैंने भी वही किया तो क्या गलत किया लेकिन मैंने इनको एक पाई भी नहीं दी तो आप कहना चाहते हैं कि आत्मा ने एक्टिंग नहीं की आत्मा ने एक्टिंग की इस बत पर मुझे भरोसा नहीं है पर यह कह रहे हैं कि अईया की ही आत्मा ने आपके त्रू एक्टिंग का नफर्म नहीं की है मेरे अंदर आत इस पेंड्राइव में इनकी फिल्म का एक सीन है, जिसमें इन्होंने आक्टिंग की है, अगर वैसी ही आक्टिंग अभी ये करके दिखा सकते हैं, फिर तो कोई शक ही नहीं रहेगा, और हम इनकी बात को सच मान लेंगे, सर सर, फुटेज मत देखना, ये अन्रिलीजद है, य केस कर दूगा, सर, किसीने मेरे ओफिस से फुटेज चुराई है, ये सब क्या है, रिलीज से पहले फुटेज तुम्हारे पास कैसे पहुच गई, वो छोड़ो, उसे अभी क्यों लेके आए, ये और आनर इन्हें केस करने दीजे, हमारा इरादा बिल्कुल साफ है, ये इनकार कर रहे हैं, आप सिर्फ एक बार सीन देख लीजे, और इनसे कहिए कि बिल्कुल वैसा ही पफॉर्म करके दिखा दे, कर सके तो प्रूव हो जाएगा कि आया की आत्मान आक्टिंग नहीं की, और इन्होंने ही इस फिल्म में आक्टिंग की है, इसके बाद हम इस फिल्म में आया नहीं है, ये आप कह रही है, अगर ये बात प्रूव हो जाती है, तो केस क्लोज हो जाएगा इनके सामने सेम टू सेम एक्टिंग कर दो बात, खत्म हो जाएगा सुनो, एक काम करो, ये पैन ड्राइव मेरे लैप्टॉप में लगाओ सर, ये आप क्या कर रहे हैं, इन्होंने मेरी फिल्म चूराई है अभी तो बताया था, इस मामले में अलग से कारवाई करेंगे सर, आप साक्षात न्याई की मूर्ती है, जज है, इन साब के देवता हैं आप, भगवान तुल्य हैं ऐसा फैसला कैसे दे सकते हैं, सर? जेठा लाल जी, अभी फैसला नहीं हुआ है, धीरज रखिए अगर इसमें आप नहीं एक्टिंग की है, तो फिर चिंता क्यों कर रहे हैं माल्थी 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 यह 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 कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो झाल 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 देख लेजिए थोड़ा टाइम देता हम पल्कि एक्टर्स नहीं एक्टिंग की थी और ये भी की अईया की फैमिली जूटी है और फ्रोड है जेठा लाल अगर आक्टिंग नहीं कर पाए तो अईया की मौजूदगी साबित हो जाएगी उसके बाद सवाल ये आएगा कि आखिर अईया गए कहां उनकी आत्मा की मौत क क्या वज़ा थी इन सभी सवालों के जवाब बस थोड़ी देर में क्या कर आखिर जी पच्चास सालों से आपकी फैमिली फिल्मों से जुड़ी है तो ये सीन तो आप आराम से कर लेंगे बहुत आसान है ये लोग सीन भी ऐसाल है जिसमें डालोग ही नहीं है ये ज़रा सा सीन एक्ट करना आपके लिए तो खाड़े का गाव है सर आप ते पुझे कितने बुलबचेन दिये थे के स्कूल में तो आपने बट अक्टिंग की बड़े बड़े करेक्टर की है तो स्कूल में और यहां में क्या अफोग होग है सर कटगरे में खड़े ओज तो खोड़े एक्टिंग कर के दिखा दो यह अएम आईया सब भूल जो आपस अक्टिंग करो एक बार एक्टिंग कर के दिखा दो पूरे कोट के सामने फिर यह केस हम ही जीतेंगे सर जीत हमारी होगी का यह जाए पाड़े आप कारे बाई शुरू करो जी जेठालाल जी तैयार है यह कैसी परिक्षा है यह कैसा इंसाफ है कभी एसा केस सुना ही नहीं एक आत्मा की हत्या के लिए मुझे मेरी फिल्म दिखा रहे हो और तो और आप मुझसे मेरी एक्टिंग करने को कह रहे हो यह क्या है जट साब जेठालाल जी यह कोट आपके लिए है आपको आपका पक्ष रखने का मौका दिया जा रहा है आप अपनी बात साबित कीजिए जस प्रूव आपके पर्फरमेंस के दौरान आपको कोई नहीं रोकेगा कोट की बात ना मानने पर कंटेंप्ट अफ कोड का केस लग सकता है पूरा सीन मत कीजिए जितना पैन ड्राइव में है बस उतना ही कीजिए वो भी अकेले अईया क्यों करवा रहा है असा है क्यों जेठालाल आप उड़ेंगे तिर बचे हुए बाल वी आर वेटिंग हाँ भाई हाँ शुरू कीजिए एक्टिंग करनी है मजाग थोड़ी है जेल जाने से पहले मेरी पखार दे दे ना हाँ चल आक्टिंग कर मिलेगा ओसकर क्या कर रहे हैं हां शुरू हो जाइए मिस्टर जेठालाल और भी केसेज सुनने हैं जरद से ज़्यादा टाइम नहीं दे सकते इस तरह कोट का टाइम जाया हो रहा है है एक्टिंग करो से जेए लगता है गेम ओवर मा कसम लग रहे भाई तू तो गया डालोग भूल गया क्या बहुत मारूंगा गधेडीना मेरे पास मेरी एक्टिंग कोट में करवाएगा तू इस्टर जेठालाल आपके मिस्स बेहविर के आप पर कंटम्ट अव कोट का केस लग सकता है एड़ोकेट करवी आपने क्लाइंट को कोट में बात करने का तरीका नहीं सिखाया माफ कीजेगा मैं इनकी तरस से आपसे माफी मंगता हूँ मैं आपको दस सेकेंड और देता हूँ मैं तुझे इंडस्ट्री में नहीं रहने दूंगा एक एक की खबर लूंगा मैं मिस्टर जेठालाल नहीं करूंगा मार जाओंगा तो भी नहीं करूंगा मुझसे अब ये सब नहीं होगा मुझसे अब ये सब नहीं होगा मुझसे कतल का आरोप है ना मैं सुप्रीम कोट जाओंगा कहीं भी जाए एक्टिंग थोड़ी कर पाएगा मिस्टर जेठालाल खुद को निर्दोर साबित नहीं कर पाए और इन्होंने परसु राम जी पर और अभिनव कुमार उर्फ अया और उनके परिवार पर जो डिफेमिशन चार्जिस लगाए वो ये साबित नहीं कर पाए इसलिए ये कोट सुबूत ना होने पर इस केस को पूरी तरह से खारिज करता है मिस्टर जेठालाल आज के बाद बिना लॉजिक के समाज में कोई बात नहीं फैलाएंगे ये कोट का ओर्डर है बहराल लगातार वार्निंग देने के बावजूर मिस्टर जेठालाल ने अदालत की तोहिन की जो खेर कानूनी है तो पुलिस उस पर फॉरन एक्शन ले शायद दुनिया की कोई अदालत ऐसा केस एक्सेप्ट करती ही नहीं मरने के बाद आत्मा होती है या नहीं होती है ये दुनिया की कोई अदालत सावित नहीं कर सकती यही बाद भगवान पर भी लागू है लेकिन एक कलाकार जो अच्छी अक्टिंग करता है आज अक्टिंग नहीं कर पाया इसका भी कोई जवाब नहीं है दुनिया की हर सच्चाई को तरकों से नहीं समझाया जा सकता खास कर कला को जो लॉजिक से बिलकुल परे है जब से इनसान अस्तित्व में आया है कला उसके अंदर ही रही है हर इनसान में कोई न कोई कला है वरना उसका वजूद ही नहीं है चमतकार होते हैं लेकिन हमें उनका एहसास ही नहीं होता। शायद इसलिए हम उनकी एहमियत समझ नहीं पाते। आज भी नहीं जान पाए कि चमतकार होते हैं या नहीं। और अगर होते भी हैं, तो हम उन्हें मानें या ना मानें या क्या करें। अईया के फैंस के लिए मैं सिर्फ एकी बात कहूँगा कि उनके नाम पर दंगे फसाद मत कीजिए। बिल्कुल भी नहीं। कला या कलाकार की कोई सीमा नहीं होती। जब तक ये दुनिया रहेगी कला जिन्दा रहेगी। झालस टिल्सें कला सबस्सें से लिए क्वारा कनार Framework झालसcakे नहीं होती। झाल झाल झाल